हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आज आप लोगों को khichdi बनाना सिखाऊंगी, वो भी जिसके घर में छः सात महीने के बच्चे हैं उनके लिए, और जिनका घर में बूढ़ा आदमी है, मतलब जो बेड रेस्ट कर रहे हैं, जो खाना चबा के नहीं खा सकते हैं, उनके लिए मैं दिखा रही हूँ ये khichdi स्पेशली उनके लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं सब्ज़ी में बरबट्टी ली हूँ, थोड़ा सा गाजर और थोड़ा सा यहाँ पर आलू और यहाँ पे पपीता ली हूँ। इसको हम सिंपल तरीक़ा से बनाएंगे। तो देखिए मैं कैसे बना रही हूँ। यहाँ पे मैं एक चम्मच घी डाल रही हूँ। आपको अगर घी पसंद नहीं है तो आप रिफाइंड तेल का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं डालेंगे, सिंपल सा बनाएंगे ताकि बच्चे लोग भी खा सके। जो छः सात महीने के बच्चे हैं उन लोग के लिए भी ये khichdi बहुत ही फ़ायदा होता है। तो ये सब्ज़ी को हमने घी में थोड़ा सा हल्का फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा नहीं फ्राई करेंगे, नहीं तो जितना भी सब्ज़ी में विटामिन मिनरल्स है वो सब ख़त्म हो जाएगा ज़्यादा फ्राई करने से। तो थोड़ा हल्का सौते करेंगे। और ये देख सकते हैं ये mung dal है, इसको मैं सूखा सूखा ही थोड़ा सा फ्राई कर ली थी हल्का सा, और इसको धो के इसको भी ऐड करेंगे इसमें सब्ज़ी के साथ, और इसको भी हल्का सा फ्राई करेंगे। ये देख सकते हैं इसी तरह से जब आप बनाएंगे तो आपके घर में जो भी बच्चा है, जो छः सात महीने का बच्चा है, उन लोग के लिए ये बहुत अच्छा खाना है। पेट भी भर जाएगा, बहुत सारा सब्जी भी इसमें मिला हुआ है। और यहाँ पे हम मसाला में हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर डालेंगे, और तीखा बिल्कुल भी नहीं डालेंगे क्योंकि ये बच्चों के लिए है। और जिन, जिनका घर में बूढ़े लोग हैं, मतलब ज़्यादा उम्र के लोग हैं, जो खाना चबा के नहीं खा सकते हैं, उन लोग के लिए स्पेशली है। तो यहाँ पे तीखा बिल्कुल भी नहीं डालेंगे और ज़्यादा कुछ मसाला भी नहीं ऐड करेंगे, इसे सिंपल तरीक़ा से बनाएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अरवा चावल है, ये घर का अरवा चावल है, आप दुकान से भी ले सकते हैं। तो मेरे पास ये चावल था, इसको मैं धो के अच्छे से साफ़ करके इसको मैं ऐड कर रही हूँ और इसको अच्छा से सब्ज़ी के साथ मिला लेंगे। दो तीन मिनट के लिए इसको थोड़ा हल्का आंच में फ्राई करेंगे तेल के साथ, ज़्यादा देर नहीं फ्राई करेंगे और ज़्यादा कुछ स्पाइसी भी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे।
और ये khichdi बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, आप लोग भी एक बार बनाइए। और आपका घर में अगर छोटे बच्चे हैं तो उन लोग को भी खिलाइए, ये बहुत ही अच्छा khichdi है और बहुत सारा सब्ज़ी इसमें डाला हुआ है। आपको अगर ज़्यादा और कुछ फूल फूल गोभी beans वगैरह मिलता है तो उसको भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। आपको जो सब्ज़ी पसंद है इसको यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। और ध्यान दीजिए, स्पाइसी बिल्कुल भी इसमें मत डालिएगा क्योंकि ये बच्चे लोग के लिए है। तो अभी इसमें हम पानी ऐड करेंगे। पानी ज़्यादा ही कुछ ऐड करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं, ये मैं एक बर्तन में ली हूँ, पूरा एक बर्तन। फिर और थोड़ा सा पानी इसमें ज़रूरत पड़ेगा हम लोग को, और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। ये देखिए, और आप इसमें बर्तन में हाफ बर्तन पानी में ऐड कर रही हूँ। और इसको इसी तरह से खुले में ही पकाएंगे, इसको ढक्कन नहीं लगाएंगे। और थोड़ा सा पानी, मतलब पानी ज़्यादा मात्रा में हम देंगे। आप लोग सब्ज़ी और चावल को देख के पानी ऐड करिएगा।
और इसको अच्छे से मिला लेंगे पानी के साथ और आंच को थोड़ा सा मीडियम ही रखेंगे और 20 मिनट के लिए इसको मीडियम आंच में ही पकाएंगे। ये देखिए हम लोग का khichdi जो आधा पक गया है और थोड़ा सा इसको पकाएंगे। आंच को बहुत ही कम रखेंगे, लो और मीडियम के बीच में। तो 20 मिनट के बाद ये हम लोग का khichdi इस तरह से थोड़ा सा हो गया है और थोड़ा सा इसको पकाएंगे। जो कुकर का ढक्कन है इसको ऊपर में इसी तरह सा हल्का सा ढक्कन लगा के उसको और 5-10 मिनट के लिए पकाएंगे ताकि हमारा सब्जी और दाल अच्छे से पक जाए। ये देखिए 5 मिनट 10 मिनट के बाद ये khichdi कुछ ऐसे दिख रहा है, मतलब ये लगभग पक गया है। और इसी कंसिस्टेंसी में इसको निकालेंगे। आप चाहे तो इसमें 2 चम्मच चीनी ऐड कर सकते हैं, थोड़ा हल्का मीठा होने के लिए। ये देखिए हम लोग का khichdi अभी थोड़ा हल्का ठंडा हो गया है। इसको एक कटोरे में निकालते हैं खाने के लिए। और देख सकते हैं ये कितना सुंदर लग रहा है। और आप लोग भी इसी तरह से कभी बनाइए और अपने घर में जो बच्चे हैं, बूढ़े हैं, उन लोग को खिलाइए, उन लोग को बहुत अच्छा लगेगा।
आज का रेसिपी अगर आप लोग को पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।